हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सब लोगों का एक नए वीडियो में। हमने कुछ टेस्ट पेपर के क्वेश्चन अपलोड किए थे, आई होप कि आप सब लोगों ने देख लिया होगा। तो रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो इसके बचे हुए वो कंप्लीट कर लेते हैं। इसके बाद में एक टेस्ट पेपर के कुछ क्वेश्चन और बचे हैं, उसे भी फाइनलाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो 126 से हमें देखना है क्वेश्चन हमारा कि जब कुल उत्पाद अधिकतम होगा तो सीमांत उत्पाद क्या होगा। ऑप्शन है शून्य, बी ऋणात्मक, सी अपरिवर्तित एंड डी अधिकतम। तो देख लेते हैं कि इसका क्या आंसर होगा। देखिए, जब बात करें कि जब कुल उत्पाद अधिकतम होगा तो सीमांत उत्पाद शून्य होगा, परंतु जब सीमांत उत्पाद शून्य और ऋणात्मक होगा तो औसत कुल उत्पाद ना तो कभी शून्य होगा और ना ही ऋणात्मक होगा। तो इस तरीके से कह रहे क्वेश्चन कि जब कुल उत्पाद अधिकतम होगा तो सीमांत उत्पाद क्या होगा, तो ऑप्शन ए शून्य होगा, ठीक है। ये इकोनॉमी के क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छे हैं, तो आपको इनको ट्राई जरूर कर लेना चाहिए और देखना चाहिए कि कितने हमारे सही और गलत हो रहे हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि किसी वस्तु के मूल्य बढ़ने से मांग में क्या प्रभाव पड़ेगा। ऑप्शन है मांग अपरिवर्तित रहेगी, बी मांग घटेगी, सी मांग बढ़ेगी या डी मांग पहले बढ़ेगी फिर सामान्य रहेगी। तो इस टेस्ट सीरीज के साथ में मैं अपने डेली में से कुछ ब्लॉग्स जो इंपॉर्टेंट रहते हैं, जो नए व्यक्ति के लिए बहुत, नए एस्पायरेंट के बहुत हेल्पफुल रहेंगे, वो मैं शेयर करती रहती हूँ। आपको अगर ये लग रहा हो कि ये डेली अपनी केवल जर्नी शेयर करती, तो वो एक जर्नी नहीं है, क्योंकि मुझे भी डेली नहीं पता होता था कि क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना, कितना टाइम देना चाहिए और कितनी बार रिवाइज करना चाहिए। रिवीजन तो हर लोग बोलते हैं, पर कैसे कैसे क्या क्या पोर्शन हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, वो चीज़ें मैं छोटी छोटी चीज़ें मगर बहुत काम की चीज़ें, जैसे बोलते हैं ना कि छोटी बगैर मोटी, तो बहुत काम की चीज़ें मैं शेयर करती रहती हूँ। तो आई होप कि वो ब्लॉग भी आप देखते रहो तो आपको उसमें कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलेगी। क्वेश्चन है हमारा, हमने बात कर ली है, तो देखते हैं आंसर क्या होना चाहिए। देखिए, जब किसी वस्तु के मूल्य में से मांग घटती है, जबकि किसी वस्तु के मूल्य के घटने पर मांग बढ़ती है, तो आंसर क्या हो जाएगा, मांग यहाँ पर जो आपकी है वो घटेगी, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से गिफिन वस्तुएं क्या होती है। ऑप्शन है उच्च कोटि की वस्तुएं, बी निम्न कोटि की वस्तुएं, सी सामान्य वस्तुएं, या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से गिफिन वस्तुएं क्या होती है। ऑप्शन है उच्च कोटि की वस्तुएं, बी निम्न कोटि की वस्तुएं, सी सामान्य वस्तुएं, या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। देखिए, गिफिन वस्तुएं वह निम्न कोटि की वस्तुएं होती है जिन पर सामान्यतः मांग का नियम लागू नहीं होता है, अर्थात वस्तु की कीमत बढ़ने पर उनकी मांग और बढ़ जाती है तथा कीमत कम होने पर मांग घट जाती है। इसलिए जब भी गिफिन वस्तुएं की कीमत में वृद्धि होती है तो उपभोक्ता दूसरे वस्तु की कीमत में वृद्धि होती है और उपभोक्ता दूसरे वस्तुओं के उपयोग को कम करके गिफिन वस्तुओं की मांग बढ़ा देता है। गिफिन वस्तुएं एक कम आय एक गैर लग्जरी उत्पाद है जो मानक आर्थिक और उपभोक्ता मांग सिद्धांत को खारिज करता है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि निम्न कोटि की वस्तुएं, ठीक है।
नेक्स्ट कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से गोल्डन हैंडशेक का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन है अभिवादन का प्रकार, बी जबरन सेवानिवृत्ति, सी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति या डी ए और बी दोनों। तो अगर बात करें यहाँ पर हम गोल्डन हैंडशेक एक कर्मचारी और एक नियोक्ता के बीच एक अनुबंध है जो कार्यकारी को एक महत्वपूर्ण विच्छेद पैकेज प्रदान करता है। कार्यकारिणी नौकरी पुनर्गठन, फायरिंग या यहाँ तक कि स्वेच्छा से सेवानिवृत्ति के माध्यम से नौकरी खो देती। तो सी ऑप्शन हो जाएगा आपका स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कह रहे हैं कि महत्वपूर्ण आर्थिक शब्दावलियों में से निम्नलिखित पर विचार कीजिए। ऑप्शन फर्स्ट, हीनात प्रबंधन। जब सरकार का बजट घाटे का होता है अर्थात आय कम होती है और व्यय के इस आधिक्य को केंद्रीय बैंक से ऋण लेकर अथवा अतिरिक्त पत्र मुद्रा निर्गमित कर पूरा किया जाता है तो यह व्यवस्था घाटे की वित्त व्यवस्था अथवा हीनात प्रबंधन कहलाती है। नेक्स्ट है, कह रहे हैं ऑप्शन में सेकेंड है हमारा कथन कि तेजड़िया और मंदड़िया जो व्यक्ति स्टॉक की कीमतें बढ़ाना चाहता है, आज के भाव में शेयर खरीद कर उसे ऊंचे दामों में बेचना चाहता है तो तेजड़िया यानी कि बुल कहलाता है। तो कह रहे हैं कि तेजड़िया और मंदड़िया जो व्यक्ति स्टॉक की कीमतें बढ़ाना चाहता है, आज के भाव में शेयर खरीद कर उसे ऊंचे दामों में बेचना चाहता है, तेजड़िया यानी कि बुल कहलाता है। जो व्यक्ति स्टॉक की कीमत गिरने की आशा करके किसी वस्तु को भविष्य में देने का वायदा करके बेचता, वह मंदड़िया यानी कि बियर कहलाता है। थर्ड है टैरिफ। किसी देश द्वारा आयातों पर लगाए गए टैर लगाए गए कर को टैरिफ कहते हैं। तो कह रहे उपर्युक्त के संबंध के उपर्युक्त के संबंध में निम्नलिखित कोड के आधार पर सत्य कथन की पहचान कीजिए। कोड है हमारा ऑप्शन ए केवल फर्स्ट, बी केवल सेकेंड और थर्ड, सी केवल फर्स्ट और थर्ड या डी उपर्युक्त सभी। बात कर लेते हैं यहाँ पर हम कथन की। देखिए जब अगर बात करें यहाँ पर हम तो इस क्वेश्चन के तीनों ही कथन आपके यानी कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों ही सही हैं, क्योंकि जब सरकार का बजट घाटे का होता है अर्थात आय कम होती है और व्यय के इस आधिक्य को केंद्रीय बैंक से ऋण लेकर अथवा अतिरिक्त पत्र मुद्रा निर्गमित कर पूरा किया जाता है तो यह व्यवस्था घाटे की वित्त व्यवस्था अथवा हीनात प्रबंधन कहलाती है। कुछ फैक्ट और अच्छे से दिए गए हैं, आप अच्छे से तैयार कर लेना। हम यहाँ पर डी ऑप्शन इसका जो सही है तो वो टिक कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से बॉम्बे योजना कब अस्तित्व में है? ऑप्शन है नाइनटीन ट्वेंटी टू, उन्नीस सौ बाईस, बी नाइनटीन थर्टी थ्री, उन्नीस सौ तैंतीस, सी नाइनटीन फोर्टी फोर, उन्नीस सौ चवालीस या डी नाइनटीन फिफ्टी फाइव, उन्नीस सौ पचपन। ठीक है, बॉम्बे योजना आपके उन्नीस सौ चवालीस में मुंबई में अस्तित्व में आई। भारत के आर्थिक विकास के लिए एक व्यापक योजना थी, थी जिसे बॉम्बे योजना कहा गया और इस दस्तावेज को सिर्फ आठ उद्योगपतियों ने मिलकर तैयार किया था, जिसमें जे आर डी टाटा व जे डी बिरला जैसे उद्योगपति भी शामिल थे। तो सी ऑप्शन हो जाएगा आपका नाइनटीन फोर्टी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं कि सिडबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है दिल्ली, बी मुंबई, सी लखनऊ या डी देहरादून। तो सिडबी आपको पता ही है।
तो बात करें तो भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी कि सिडबी की स्थापना 2 अप्रैल 1990 को संसद के एक अधिनियम के तहत सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम यानी कि एमएसएमई क्षेत्र के संवर्धन, वित्त पोषण एवं विकास बैंक के लिए आ, के साथ ही इसी तरह की गतिविधियों में संलग्न संस्थाओं के कार्यों का समन्वय हेतु प्रमुख वित्तीय संस्था के रूप में की गई थी। फिलहाल इसका मुख्यालय जो है वो आपका हो जाएगा लखनऊ में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से बैंक दर का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन एक, देश के घरेलू बैंकों को बहुत कम अवधि के रूप में ऋण या पैसे उधार मिलना। बी, देश में बैंक दरें आरबीआई द्वारा निर्धारित की जाती हैं। सी, देश में ये आमतौर पर तरलता को विनियमित करने की क्षमता के कारण रेपो दर से अधिक होती हैं, अधिक होता है। एंड डी, उपयुक्त सभी। तो अब बात कर लेते हैं बैंक दर का अर्थ क्या है। देखिए, बैंक दर यानी कि बैंक रेट वह ब्याज दर होती है जिस पर देश का केंद्रीय बैंक घरेलू बैंकों को बहुत कम अवधि हेतु ऋणों या पैसे उधार देता है। बैंक दर मैनेज करने की यह एक विधि है जिसके द्वारा केंद्रीय बैंक आर्थिक क्रियाकलापों को प्रभावित करता है। कुछ चीजें और भी हैं, रेपो रेट, बैंक रेट, ये आप पढ़ते रहते हैं। फिलहाल आंसर की बात करें तो फिर डी ऑप्शन हो जाता है, यानी कि उपयुक्त सभी सत्य हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में सर्वाधिक सहकारी संस्थाएं किस देश में स्थित है? ऑप्शन है अमेरिका, बी चीन, सी भारत या डी रूस। अगर बात करें कि विश्व में सर्वाधिक सहकारी संस्थाएं तो वो आपकी भारत में स्थित हैं। भारत में सर्वप्रथम 1904 में एक सहकारिता साख समिति विधान पारित हुआ, जिसके अनुसार कोई भी 10 व्यक्ति मिलकर सहकारी साख समिति की स्थापना कर सकते थे। सन 1912 में एक और अधिनियम आया जिसके अंतर्गत ऋण के अतिरिक्त अन्य उद्देश्यों के लिए भी केंद्रीय सहकारी संगठनों की स्थापना की व्यवस्था की गई। तो फिलहाल सी ऑप्शन आपका हो जाएगा भारत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट करें कि भारत में प्रथम सहकारिता आंदोलन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन है कृषि क्रेडिट, बी कृषि गतिविधियां, सी उपभोक्ता सहयोग या डी कृषि विपणन। तो बात करें तो भारत में प्रथम सहकारिता आंदोलन कृषि क्रेडिट क्षेत्र में प्रारंभ किया गया था और भारत में सहकारिता आंदोलन का जनक एफ निकोलसन को माना जाता है। बात करें तो भारत में सहकारिता आंदोलन की शुरुआत 1904 ईस्वी से प्रारंभ हुई थी या हुआ था। तो ए ऑप्शन हो जाएगा कृषि क्रेडिट के क्षेत्र में, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में डीजल इंजन बनाने का प्रथम कारखाना कब और कहाँ खोला गया? ऑप्शन है उन्नीस सौ बत्तीस सतारा, बी उन्नीस सौ बयालीस आगरा, सी उन्नीस सौ बावन दिल्ली या डी उन्नीस सौ बासठ देहरादून। तो बात करें तो भारत में डीजल इंजन बनाने का पहला कारखाना महाराष्ट्र के सतारा में 1932 ईस्वी में खुला था और भारत के वाराणसी में डीजल लोकोमोटिव वर्कर्स भारतीय रेलवे के स्वामित्व वाली एक उत्पादन इकाई है जो डीजल इलेक्ट्रिक इंजनों और इसके स्पेयर पार्ट्स का निर्माण करती है। 1961 में स्थापित डी डी एल डब्ल्यू ने अपना पहला लोकोमोटिव तीन साल बाद 3 जनवरी उन्नीस को शुरू किया गया और यह भारत में सबसे पहला डीजल इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव निर्माता है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा 1932 आपका सतारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो है कह रहे हैं कि कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन है बारह जुलाई उन्नीस सौ अस्सी, बी बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी, सी बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरासी या डी बारह जुलाई उन्नीस सौ छियासी। एक चीज कंफर्म है कि स्थापना तो बारह जुलाई को ही हुई थी। अब उसमें से कब हुई थी? तो शिवरामन समिति यानी कि कमेटी की सिफारिशों के आधार पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी को लागू करने के लिए भारतीय संसद के एक अधिनियम के तहत राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना की बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाता है। ठीक है, कुछ चीजें और भी दी गई हैं कि यह संस्था कब क्या रह थी, तो वो आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है? ऑप्शन है व्यक्ति, बी राज्य, सी व्यक्ति और राज्य दोनों, या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो बात करें तो भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था के स्वरूप को अपनाया गया है और मिश्रित अर्थव्यवस्था के तहत सार्वजनिक एवं निजी दोनों क्षेत्रों की की देश के विकास कार्यक्रमों में भागीदारी होती है। सार्वजनिक क्षेत्र का प्रशासन जहां राज्य करता है, वहीं निजी क्षेत्र का प्रशासन व्यक्ति के हाथों में होता है। इस प्रकार विकास का भारतीय मॉडल राज्य एवं व्यक्ति दोनों के हितों की रक्षा करता है। तो सी ऑप्शन आपका हो जाएगा व्यक्ति और राज्य दोनों। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन आर्थिक सुधारों के द्वितीय प्रजनन जनरेशन में सरकार द्वारा चिन्हित किए गए का भाग नहीं है? ऑप्शन है तेल के क्षेत्र में सुधार, बी सार्वजनिक क्षेत्र में सुधार, सी न्यायिक प्रणाली में सुधार या डी शासकीय एवं सार्वजनिक संस्थाओं में सुधार। तो बात करें यहाँ पर, देखिए बात करें तो भारत में जो न्यायिक प्रणाली में सुधार को छोड़कर बाकी सभी विकल्प सरकार द्वारा चिन्हित यानी कि second generation of economic reform के भाग हैं। तो इस तरीके से सी ऑप्शन हो जाएगा न्यायिक प्रणाली में सुधार। इन्होंने कहा चिन्हित किए गए का भाग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि एक खुली हुई अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था की राष्ट्रीय आय वाई है डैश। ऑप्शन है सी आई जी एक्स एम का क्रमशः अर्थ है उपयोग, निवेश, सरकारी खर्च, कुल निर्यात और कुल आयात। तो ये आपको यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए वाई बराबर C plus I plus G plus X. ये हम इकोनॉमी जब पढ़ते हैं तो उसमें एक कॉन्सेप्ट रहता है, वहां पर ये पढ़ाया जाता है। I hope कि आप में से भी बहुत सारे लोगों ने पढ़ लिया होगा और जो नए एस्पायरेंट है वो आगे पढ़ेंगे। बी है वाई बराबर C plus I plus G minus X plus M. C है वाई बराबर C plus I plus G plus कोष्टक में है X minus M and D है वाई बराबर G plus I minus G plus X minus M. तो हमको बताना इसमें से क्या रहेगा। देखो यहाँ पर वाई बराबर है राष्ट्रीय आय, ठीक है, सी बराबर है आपका जो उपभोग करते हैं यानी कि कंज्यूम करते हैं उसको शॉर्ट में यहाँ पर लिख दिया गया। आई बराबर आपका इन, निवेश रहेगा, ठीक है, निवेश व्यय। जी बराबर रहेगा सरकारी खर्च तथा एक्स माइनस एम बराबर रहेगा निर्यात और आयात का अंतर। तो सी ऑप्शन फिलहाल आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट कह रहे हैं, देखिए नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से कथन सत्य है? ऑप्शन है आर्थिक विकास की अवधारणा आर्थिक समृद्धि की अवधारणा से अधिक व्यापक है। बी आर्थिक विकास एक मात्रात्मक माप है जबकि आर्थिक समृद्धि गुणात्मक माप है। तो कूट है हमारा ऑप्शन ए केवल फर्स्ट, बी केवल सेकंड, सी फर्स्ट और सेकंड दोनों, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो बात करें तो आर्थिक समृद्धि बराबर उत्पादन का आकार एक मात्रात्मक माप है, आर्थिक विकास बराबर उत्पादन का आकार प्लस आर्थिक कल्याण एक गुणात्मक माप है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर फिलहाल आपका सही हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है कि गांधी योजना यानी कि गांधी प्लान किसके द्वारा तैयार की गई थी या किया गया था? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, बी श्रीमन नारायण द्वारा, सी श्री एम विश्वेश्वरैया द्वारा या D Shri M A V T Roy द्वारा। तो यहाँ पर बात करें तो बी आपका गांधी योजना जो है श्रीमन नारायण द्वारा तैयार की गई थी, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि व्यापारिक क्रियाओं में शिथिलता अथवा मंदी का आना किस प्रकार की बेरोजगारी के अंतर्गत आएगी? ऑप्शन है चक्रीय बेरोजगारी, बी तकनीकी बेरोजगारी, सी संरचनात्मक बेरोजगारी या डी प्रच्छन्न बेरोजगारी। तो बात करें तो व्यापारिक क्रियाओं में शिथिलता अथवा मंदी का अपना आना चक्रीय बेरोजगारी के अंतर्गत आएगी और इस प्रकार की बेरोजगारी विशेष रूप से विकसित देशों में पाई जाती है। चक्रीय बेरोजगारी की प्रकृति अस्थायी होती है। अर्थव्यवस्था में जैसी उत्थान का क्रम आरंभ होता है वह धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा चक्रीय बेरोजगारी। ठीक है, नेक्स्ट है कि दांतेवाला समिति निम्न में से किससे संबंधित? ऑप्शन है केंद्र राज्य संबंध, बी बीमा सुधार, सी वित्तीय सुधार या डी बेरोजगारी अनुमान। तो बात करें तो दांतेवाला समिति का संबंध बेरोजगारी अनुमान से है। सरकारी आयोग का आपका केंद्र राज्य संबंध है। मल्होत्रा समिति बीमा सुधार से संबंधित है एंड डी नरसिम्हन समिति वित्तीय सुधार से है। तो अब यहाँ पर ऑप्शन जो आपका आ जाएगा इस क्वेश्चन का वो आ जाएगा दांतेवाली समिति का संबंध किससे, तो बेरोजगारी अनुमान से, यानी कि डी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं कि मुद्रास्फीति दर एवं बेरोजगारी के मध्य संबंध की व्याख्या करता ऑप्शन है लेफर वक्र, बी फिलिप्स वक्र, सी लेफर वक्र एवं फिलिप्स वक्र दोनों, एंड डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में ए डब्ल्यू फिलिप्स ने मुद्रास्फीति की दर एवं बेरोजगारी के मध्य अल्पकालिक संबंध की व्याख्या की। उनके अनुमान उनके अनुसार अल्पकाल में बेरोजगारी दर एवं मुद्रास्फीति के मध्य व्युत्क्रम संबंध होता है, जबकि लेफर वक्र की दर एवं कर से संग्रहित राजस्व के मध्य ऋणात्मक संबंध को दर्शाता है। तो बी ऑप्शन आपका हो जाएगा मुद्रास्फीति एवं बेरोजगारी के मध्य संबंध की व्याख्या करता है, तो वो आपका फिलिप्स वक्र करता है।